C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का। पंद्रहवां पाठ, Usi se thanda Usi se garam. पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस। एक था लकड़हारा। जंगल में जाकर रोज lakdiyan काटता और शहर में जाकर शाम को बेच देता था। एक दिन वह दूर जंगल के अंदर चला गया। कटकटी का जाड़ा पड़ रहा था। उसकी उंगलियाँ बिल्कुल सुन्न हो जाती थीं। वह थोड़ी थोड़ी देर बाद कुल्हाड़ी रख देता और दोनों हाथों को मुँह के पास ले जाकर खूब जोर से उनमें फूंक मारता कि गर्म हो जाएँ। कोने में खड़े एक मियाँ बालिश दिए उसे देख रहे थे। घूर घूर कर उन्होंने जब देखा कि वह बार बार हाथ में कुछ फूंकता है तो सोचने लगे कि यह क्या बात है। मगर कुछ समझ में ना आया तो वे अपनी जगह से उठे और कुछ दूर चलकर फिर लौट आए कि ना मालूम कहीं पूछने से यह आदमी बुरा ना माने। मगर फिर रहा ना गया। आखिर वे ठुम्मक ठुम्मक लकड़हारे के पास गए और कहा, सलाम भाई, बुरा ना मानो तो एक बात पूछूँ? लकड़हारे को यह जरा सा आदमी देखकर ताज्जुब भी हुआ, हँसी भी आई, मगर उसने हँसी को रोककर कहा, हाँ हाँ भाई, जरूर पूछो। बालिश्तिये ने पूछा, बस यह पूछता हूँ कि तुम मुँह से हाथ पर फूंक सी क्यों मारते हो? पृष्ठ एक सौ चालीस। लकड़हारे ने जवाब दिया, सर्दी बहुत है, हाथ ठिठुरे जाते हैं, मैं मुँह से फूंक कर उन्हें जरा गरमा लेता हूँ, फिर ठिठुरने लगते हैं, फिर फूंक लेता हूँ। मियाँ बालिश्तिये ने कहा, अच्छा अच्छा, यह बात है। यह कहकर बालिश्तिये मियाँ वहाँ से तो खिसक गए, मगर रहे Aas Paas ही। दोपहर का वक्त आया। लकड़हारे को खाना पकाने की फिक्र हुई। इधर उधर से दो पत्थर उठाकर चूल्हा बनाया। आग सुलगाकर चूल्हे पर आलू रख दिए। लकड़ी गीली थी, इसलिए आग बार बार ठंडी हो जाती तो लकड़हारा मुँह से फूंक कर तेज कर देता। अरे, बालिश्तिये ने दूर से देखकर अपने जी में कहा, अब यह फिर फूंकता है, क्या इसके मुँह से आग निकलती है? लकड़हारे को भूख ज्यादा लगी थी, इसलिए एक सिका हुआ आलू उठाया। उसे खाना चाहा तो वह ऐसा गर्म था जैसे आग। तो वह फू फू करके फूंकने लगा।
अरे, बालिश्तिये ने फिर जी में कहा, यह फिर फूंकता है, अब क्या इस आलू को फूंक कर जलाएगा? थोड़ी देर फू फू करके लकड़हारे ने उसे अपने मुँह में रख लिया और गप गप खाने लगा। अब तो इस बालिश्तिये की हैरानी का हाल न पूछो। पृष्ठ 141। बालिश्तिये से फिर ना रहा गया और ठुम्मक ठुम्मक फिर लकड़हारे के पास आया और कहा, सलाम भाई, बुरा न मानो तो एक बात पूछूँ? लकड़हारे ने कहा, बुरा क्यों मानूँगा, पूछो। बालिश्तिये ने कहा, तुमने सुबह मुझसे कहा था कि मुँह से फूंक कर अपने हाथों को गरमाता हूँ। अब इस आलू को क्यों फूंकते थे? यह तो खुद बहुत गर्म था, इसे और गरमाने से क्या फ़ायदा? नहीं मियाँ टिटलू, यह आलू बहुत गर्म है, मैं इसे मुँह से फूंक फूंक कर ठंडा कर रहा हूँ। बात तो कुछ ऐसी ना थी, मगर यह सुनकर मियाँ बालिश्तिये का मुँह पीला पड़ गया। डर के मारे कप कप कांपने लगा। उसके पैर पीछे हटते जाते थे। लकड़हारा भला मानस था। उसने आखिर पूछा, क्यों मियाँ, क्या हुआ? क्या जाड़ा बहुत लग रहा है? मगर मियाँ बालिश्तिये थे कि बराबर पीछे ही हटते चले गए और जब काफ़ी दूर हो गए तो बोले, अरे यह ना जाने क्या बला है, कोई भूत है या जिन्न, उसी से ठंडा उसी से गर्म, हमारी अक्ल में यह बात नहीं आती। सच है, यह बात बालिश्तिये की नन्ही सी खोपड़ी में आने की थी भी नहीं। यह कहानी लिखी थी Dr. Zakir Hussain ने। सोचो, क्या असल में बालिश्तिये होते हैं? इस कहानी के लेखक ने बालिश्तिये की बात क्यों की होगी? करके देखो। बालिश्तिये ने जब यह देखा कि लकड़हारा आग सुलगाने के लिए भी और आलू ठंडा करने के लिए भी फूंक रहा था तो उसे बड़ी हैरानी हुई। क्या तुमने भी कभी सर्दी में अपने हाथों पर फूंक मारी है? कैसा लगता है? अपने हाथों को मुँह के पास लाकर जोर से दो तीन बार फूंक मारो। मुँह से छोड़ी हुई फूंक की हवा आसपास की हवा के मुकाबले कैसी लगी? अगर हाथों को मुँह से थोड़ी दूर पर रखो तब भी क्या मुँह से निकली हुई हवा गर्म लगेगी? क्यों? पृष्ठ 142। सोचो और बताओ, क्या तुम कोई और ऐसी स्थिति सोच सकते हो जब फूंक मारने से गर्मी मिलती है?
अपने रूमाल या किसी भी मुलायम कपड़े को दो तीन बार मोड़ो। उसे मुँह के पास लाकर दो तीन बार ज़ोर से फूंक मारो। क्या रुमाल या कपड़ा कुछ गर्म हो गया? करके देखो। बालिश्तिये ने देखा कि लकड़हारा गरम गरम आलू को फूंक मारकर ठंडा कर रहा था। अगर वह बिना फूंक मारे ही गरम गरम आलू को खा लेता तो क्या होता? क्या कभी कुछ गर्म खाने या पीने से तुम्हारी जीभ जली है? तुम अपने गर्म खाने को कैसे कैसे ठंडा करते हो? अगर रोटी, चावल और दाल बहुत गर्म हैं तो तुम तीनों को किस किस तरीके से ठंडा करोगे? यहाँ दो चित्र दिए गए हैं। चित्र एक में मिनी ने चाय को फूंक मार मार कर जल्दी से ठंडा किया। तुम्हें क्या लगता है कि मिनी की चाय ज़्यादा गर्म होगी या उसकी फूंक की हवा? चित्र दो में सोनू की ठंड से जान निकल रही थी, इसलिए वह बार बार अपने हाथों पर फूंक मार रहा था। अब सोचो और लिखो कि सोनू के हाथ ज़्यादा ठंडे होंगे या उसकी फूंक की हवा। पृष्ठ 143 तुम और क्या-क्या करने के लिए फूंक मारते हो? कागज़ से अपनी सीटी बनाओ। एक कागज़ का टुकड़ा लो 12 सेंटीमीटर लंबा और 6 सेंटीमीटर चौड़ा। यहाँ दिए गए चित्र के अनुसार उसे आधा मोड़ दो। अब दिखाए गए चित्र दो के अनुसार कागज़ को बीच में से काट कर छेद कर लो। दोनों तरफ़ से कागज़ को बाहर की तरफ़ मोड़ दो। कागज़ को अपनी उंगलियों में फंसाकर होंठों से लगा लो। अब फूंक मारो, तुम्हें सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देगी। तुम्हारे साथी की सीटी ज़ोर से बजी या तुम्हारी? सीटी में धीरे और ज़ोर से फूंक मारकर अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालो। अलग-अलग चीज़ों से सीटी बजाओ। यहाँ कुछ चीज़ें बताई हैं, उन चीज़ों से आवाज़ें निकाल कर देखो और लिखो उनमें से किससे सबसे तेज़ सीटी बजी और किससे सबसे धीरे। आवाज़ की तेज़ी को क्रम में लिखो। चीज़ें हैं टॉफ़ी की पन्नी से, पत्ते से, गुब्बारे से, पेन के ढक्कन से, किसी और चीज़ से। पृष्ठ एक सौ चवालीस। क्या तुमने कभी देखा या सुना है कि लोग अलग-अलग चीज़ों के इस्तेमाल से अलग-अलग तरह का संगीत बजाते हैं, जैसे बांसुरी, ढोलक, बीन, मृदंग, गिटार आदि। क्या तुम आँखें बंद करके इनकी आवाज़ें पहचान सकते हो? इन सभी चीज़ों के बारे में और बातें पता करो, चित्र भी इकट्ठे करो। लिखो, क्या तुम ऐसी चीज़ों के नाम बता सकते हो जिनमें फूंक मारने से सुहावनी आवाज़ निकलती है? उनके नाम लिखो। करके देखो और चर्चा करो। क्या तुमने कभी देखा है कि कोई चश्मा साफ करने के लिए अपने मुँह से हवा निकाल रहा हो? मुँह से निकली हवा से चश्मा साफ करने में कैसे मदद मिलती होगी? एक स्टील का गिलास लो, उसे मुँह के पास लाकर मुँह खोलकर जोर से सांस छोड़ो। इस तरह दो तीन बार सांस छोड़कर देखो, क्या गिलास कुछ धुंधला सा हो गया? क्या तुम इसी तरह शीशे को भी धुंधला बना सकते हो? शीशे को छूकर पता लगा सकते हो कि यह धुंधलापन किस वजह से है? छोड़ी हुई हवा सूखी है या गीली? अपने हाथों को अपनी छाती पर रखो। अब सांस भरो। क्या हुआ? छाती अंदर गई या बाहर? अपनी छाती का नाप लो। एक लंबी गहरी सांस भरो। पृष्ठ 145। अपने साथी से कहो कि वह एक धागे से तुम्हारी छाती का नाप ले। नाप रिक्त स्थान। अब सांस छोड़ो और फिर अपने साथी से तुम्हारी छाती नापने को कहो। नाप रिक्त स्थान। क्या छाती के नाप में कुछ फर्क आया? हर मिनट में कितनी सांस? अपनी नाक के आगे उंगली रखो। क्या तुम नाक से सांस छोड़ते समय हवा को महसूस कर सकते हो? अब गिनो कि एक मिनट में तुमने कितनी बार सांस ली और छोड़ी। अब अपने स्थान पर तीस बार ऊंचा ऊंचा कूदो। क्या सांस फूलने लगी? अब फिर अपनी नाक के आगे उंगली रखकर गिनो कि तुमने एक मिनट में कितनी बार सांस छोड़ी। बैठे बैठे और कूदने के बाद सांस गिनी तो कितना फर्क आया।
तुम्हारे अंदर धड़कती घड़ी। घड़ी की सुई से होती टिक टिक की आवाज़ तो तुमने सुनी होगी। क्या तुमने कभी सुना या देखा है कि डॉक्टर हमारी छाती पर स्टेथोस्कोप लगाकर हमारी धड़कन सुन सकते हैं? यह आवाज़ कहाँ से आती है? क्या हमारे अंदर भी कोई घड़ी है जो हमेशा धड़कती रहती है? आओ सुनिए अपनी धड़कन। अपने कंधे से कोहनी तक की लंबाई की एक रबड़ पाइप लो। इस पाइप के एक सिरे पर एक कीप लगा दो। अब कीप को अपनी छाती की बाईं ओर रखकर पाइप के दूसरे सिरे को कान में लगाओ। ध्यान से सुनो, क्या धक धक की आवाज़ सुन पाए? पृष्ठ एक सौ छियालीस। सांप बताए हवा का बहाव। इसके लिए लगभग 10-12 सेंटीमीटर चौड़ा एक गोल कागज़ लो। इस गोल कागज़ को अंदर की तरफ़ सांप के घुमाव में काटो। इस सांप को पकड़ने के लिए दोनों तरफ़ धागा बाँध लो। नीचे लटकने वाले धागे पर गांठ बाँध लो या छोटा बटन बाँध लो। अब सांप तैयार है घूमने के लिए। किसी भी गर्म चीज़ से थोड़ी दूर इस सांप को लटका कर देखो। इसके लिए गर्म चाय, पानी या जलती हुई मोमबत्ती ले सकते हो। अब यह सांप कैसे घूमता है, इसके ऊपर से देखो। जब भी हवा नीचे से ऊपर की ओर जाएगी तो यह सांप घड़ी की दिशा में घूमेगा। अगर हवा ऊपर से नीचे की ओर बह रही हो तो यह सांप घड़ी की उल्टी दिशा में घूमेगा। पंखे के नीचे इस सांप को लेकर खड़े रहो। देखो सांप किस दिशा में घूमा। अपने इस सांप को लेकर जगह-जगह जाओ और देखो। क्या सांप के घूमने से समझ पा रहे हो हवा नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे बह रही है? हम क्या समझे? अमित खेलते खेलते दीवार से टकरा गया और उसका माथा झट से सूज गया। दीदी ने तुरंत ही दुपट्टे को तीन चार बार मोड़कर उस पर फूंक मारी और अमित के माथे पर रख दिया। सोचो, दीदी ने ऐसा क्यों किया होगा? फूंक का इस्तेमाल चीज़ों को ठंडा करने के लिए भी करते हैं और गर्म करने के लिए भी। दोनों का एक एक उदाहरण दो। Usi se thanda, Usi se garam. अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पंद्रहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.